नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे नए वीडियो में स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कि पानी पीने के सही तरीके और पानी पीने के दोस्तों फायदे दोस्तों पानी पीना हमारे सरीर के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है अगर हम खाना ना खाएं फिर भी हम जिन्दा रह सकते हैं एक दो हफ़ते तक लेकिन दोस्तों अगर हम पानी ना पिएं तो दो दिन से जादा हम जिन्दा नहीं रह सकते हैं तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो को लाश तक देखते रहिए और आज हम जानेंगे कि पानी पीने के किस तरीके से फायदे हमारे सरीर को है दोस्तों पानी अगर हम सही मात्रा में और सही तरीके से पीएं तो हमारे सरीर को यह बहुत ही फायदे मंद है दोस्तों पानी पीने के सही तरीके यह हैं कि पानी पीते समय आप कभी भी उपर से हम लोग क्या करते हैं दोस्तों पानी पीते समय हम लोग खड़े होकर उपर से पानी बाटल से पीते हैं तो दोस्तों पानी पीने का यह बहुत ही गंदा और बहुत ही गलत तरीका है अगर आप उपर से पानी पीते हैं, मुह लगा कर गलास से पानी नहीं पीते हैं, तो दोस्तों इससे अगर उपर से पीने के बाद आपने नोटिस किया होगा, कि उपर से पानी पीने के बाद हमारे पेट में गैस बनने लगती है, जिससे हमें पेट दर्द की प्रॉबलम बह पीते हैं तो आपके चेहरे पर रूखापन आ जाता है हमारी इसकिन साफ नहीं रहती है तो इसके लिए आप दिन में कम से कम धाई से तीन लीटर पानी आप पीएं अगर आप पानी कम पीते हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि आपके पैसाब करते समय आपका पैसाब पीला पन में होता है और आप इससे देखकर आप इसे बहुत ही नार्मल समझते हैं लेकिन यह नार्मल बात नहीं है अगर आपका पेशा पीला पन में आर हो रहा है तो आप पानी की मातरा थोड़ा बढ़ा लें और आप पानी पीते समय एक चीज का koosis ना करें आप ड्हाई सो से 300 ग्राम से ज़्यादा पानी ना पींए एक बार ड्हाई सो ग्राम पीने के बाद आप आदे घंटे के बाद फिर से भाई सो ग्राम पानी पींए दोस्तों हम क्या करते हैं कि कुछ काम करते समय अगर हमें प्यास लगती है अगर हम में नहता काम करते हैं अगर हमें प्यास लगती है तो हम करते हैं हम एकी बार में ज्यादा मात्रा में आदा लीटर से ज्यादा पानी पी लेते हैं तो आपको ऐसा नहीं करना है आपको थोड़ा थोड़ा पानी पीना है थोड़ा पानी पीने के बाद आप थोड़ी टाइम के ही बाद फिर से पानी पी सकते हैं दोस्तों अगर आप गर्म पानी पीएं अगर आप पानी को उबाल कर उसे रख दें उसे हलका ठंडा होने के बाद अगर आप उसका सेवन करते हैं तो दोस्तों यह किसी दवा से कम नहीं है यह आपके लिए बहुत ही फाइदे बंद है आप इसे आप बहुत ही आसानी से पी सकते हैं और गर्म पानी पीने के आप समझ अगर आपको पेट की प्रॉब्लम है आपके खाने को अच्छे से नहीं पच पा रहा है तो आप इसे पानी को पीए अगर आपका मोटापा बढ़ चुका है आपको मोटापा कम करना है तो आप अगर घर्म करके पानी पीते हैं तो मोटापा कम करने के लिए दोस्तों यह बहुत ही बड़ी समझ लिजी दवा है इसे आप को करना कुछ नहीं है आपको एक पतीले में पानी रख कर उसे गुनगुना कर लें पानी जब उबल जाए दोस्तों तो उसे फिर आप रख दें जब ठंडा हो जाए तो आप उसे पी सकते हैं बहुत ही आसानी से पीए और आपको अगर एक बार गर्म पानी पीने की आदत लग जाएगी तो यह बहुत ही अच्छा आदत है आपको बिसलरी की जरूरत नहीं पड़ेगी यह बिसलरी से भी अच्छा पानी है और इसके लिए दोस्तों अगर आप गर्म पानी पीते हैं तो आपकी आँखों की रोसनी बहुत ही ज़्यादा तेज रहेगी अगर आ आप अगर गर्म करके पानी पीते हैं तो आपकी आखे बहुत ही तेज हो जाएंगी तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों हमारे इस यूट्योब चैनल को सब्सक्राइब करें अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें आप अपने दोस्तों में भी सेयर कर सकते हैं दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में